कि अब टेन का बोगी से बाहर आया तब देखा किसी का प्यार नहीं है किसे का आत में है इस पाइब में है आदमी का कोई पॉब्लम नहीं हुआ थोड़ा थोड़ा चोटाया था जनगल हो गया पुरा इधर से उधर तक लोग हो गे कर दो है सब्सक्राइब देखे तो आए देखे तो एशा हुआ है अब फेर सबको निकाले अंदर से मिनियम 300-400 को निकाले सब ऐसा हुआ है पांच साड़े पांच पाजे तो आप लोग इस कितने डिस्टन्स में थे तो तो आपकेट में थे इधर 200 मिटर तक लोग होगे बहुत लोग इधर थे और आबाज मतलब जन्गली हो गया पुरा इधर से उधर तक लोग हो गये ऐसा हुआ है अपने लोग होने के आसंका दिखा अप लोगे सामने तो लेके गया है लोग निकाले गया हाँ हम तो दो सब्सक्राइब को निकाले मेरे को छोरा आक लग गया था इसलिए सोया था उसी टाइम जब गारी पाल्टी हुआ ताम हमारा निन तोर गया ठीक है उस टाइम देखा हमारा जो बोगी में जितना आदमी था रेजर्विशन बोले तो जेनरेल का जैसा है तो दस पन्राइब मेरा बदन के ऊपर पूरा आके गिर गया जब पूरा आदमी तोल पर लग लगा दिया उस टाइए मेरे को मैं सबकर नीचे था ठीक है मेरा हाथ में लगा इधार बहुत दर्द हो रही है इदर गार में लगा है उसके बाद ऐसा देख रही है कितना लोग का डेट हो बोले तो मैं जब टेन का बोगी से बाहर आया तब देखा किसी का पैर नहीं है किसी का तोबरा बिगर गया है जब मैं उदार से आया उदार से फेर इदर बापास आके इधारी बैठाथा मैं कलकता से आया हूँ नोडिया डिश्टिक आप कहा जा रहा है थे हम लोग चेननाई जा रहा है थे हम लोग बाद में वह टेन पक रहा है था बाद में हम लोग नमा था हम लोग S5 में है S5 का आदमी का कोई पॉब्लिम नहीं हुआ थोड़ा थोड़ा चोट आया था आपको किक्ने लोग है हम लोग एट आदमी था जा रहा है था चेननाई जा रहा है था पेंटिंग काम कर रहा है था कि यहां पर खैदे हुए है कि आगे का प्लांट क्या है हम लोग आपी घर में जाएगा इसा है जानगरी है हम लोग बोला है हम लोग ठीक है कोई पबलिम नहीं हुआ हम लोग का आचाना कैसा हो गिया में जो दुखद रेल एक्सिडेंट हुई है जिसमें तीन ट्रेंज इन्वाल्व हुए है सालिमार कर्मुनल सुपर फास्ट एक्स्प्रेस दूरंतो एक्स्प्रेस और एक गोड्स ट्रेंड इसके वज़े से दो पासेंजर ट्रेंड को नुक्सान हुई है अभी तक जो ख़वर मिली है तीन सो से चार सो के बीच में इंजियोड पासेंजर अभी हस्पिटाल डिफरेंट हस्पिताल में भरति किये गये हैं और वो रिलीफ और रहत कारियों को कोडिनेट करने के लिए सुप्रभाइज करने के लिए वहां जीला कलेक्टर एस पी रेंज आईजी पुलिस और चार ओट्राफ टीम तीन एंडियरेप टीम और वीस से ज्यादा फायर सर्फिस टीम को रिस्क्यू टीम को लेके काम कर रहे हैं करीब पांसो से छेसो रिस्क्यू वार्कर्स ये काम में नियोजी थें ये रात की टाइम में जो रिस्क्यू काम चल रहा है उसको कोडिनेट करने के लिए अच्छी टावर लाइट्स का परियाप्त मात्रा में वहां उपलप्त कराए हैं और continuous अभी rescue का काम चल रहा है इस बीच में ख़वर आई है कि कुछ पासेंजर का dead होने का news आई है बट अभी तक हम कोई confirmed figure आई नहीं है अभी प्रसाषन का जो में काम है priority है बचाव का काम करना priority है तो इसी काम में सब लगे हुए है हमारे बालेश्वर medical college, बालेश्वर district headquarter hospital, भद्रक district headquarter hospital, जाजपूर hospital, सब होस्पिटाल को रेडी करके रखा गिया है adequate doctor से है और accident site को भी हम पचास से ज्यादा डक्टर अब टिम भेजे हैं और 65 से 70 ambulance काम कर रही है और उसके बाद भी हम 30-40 buses वहां पहुंचा है और buses में passenger लोग को हम लेते हैं दुसरे जाया पे ये रात भर ये काम चलेगा आसा करते हैं कि सुबे से पहले entire relief and rescue operation को हम complete कर पाएंगे हम अबलाइस किये हैं भूबनेशर से और दो टीम हमने कलकटा से तो वहां पे sufficient टीम होगी with equipment इस operation को हम अच्छी तरीके से इंजाम दे सकते हैं करना पर है टीम को rescue करने में डोड़को या कोई ऐसी situation हो रही है कि नहीं हो पार है देखिए difficulty तो होती है हर situation इस तरह के accident जो है different होते हैं और जो different होती है उसमें सबसे बड़ा वहां का darkness है और जो बॉड़ी एक दूसरे के ऊपर यानि की जो है बॉगी इस बाई जो है उसको सर्च करके उसके assessment के बाद में operation अलड़ी ओन है हमारी composite टीप रहती है उसमें सारे उसमें component रहते है उसमें search and rescue रहते है डिटेक्शन करेता है उसमें medical component भी है कैनाइन भी है इंजिनियर्स भी है इस साब composite टीम हमारे होती है तो अभी सर अभी तक injured कितने निकले हैं या dead bodies कितने निकले हैं यह फिगर जैसे ही मिलेगी हम आपको update करेंगे क्योंकि अभी हमारा focus response पर है जिसमें search and rescue is my focus है क्योंकि बहुत critical है अभी initial stage में जितनी हम life बचा सकते हैं उतनी बचाने की फूर रिकोसिस करेंगे यह देखिए कितने देर में होता है complete होता है बट हमारे resources का है और जो resources की जरूरत पड़ेगी स्टेट government के साथ में और railway 30 के साथ में हम लगाता टच में